नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जिसके अंदर हम आपको EWS के बारे में बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, EWS यानी कि Economically Weaker Section क्या होता है, ये किन किन लोगों को मिलता है, कौन कौन लोग इसका लाभ ले सकते हैं, या कहें कि कौन कौन लोग EWS के लिए एलिजिबल होते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम देंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा जरूर देखें ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि EWS category के अंदर आप बहुत ज़्यादा लाभ ले सकते हैं, जो सरकारी सुविधाओं का लाभ होता है, जैसे कि सस्ते मकान या इस तरह की और ज़्यादा लाभ आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर हम बताएंगे कि EWS category के अंदर आने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपके परिवार की वार्षिक आय, जी हाँ, परिवार की सालाना आय अगर 8 लाख रुपए से कम है तो वो व्यक्ति या वो परिवार EWS category के अंदर आता है। अब दूसरी बात करें कि अगर आपके पास एग्रीकल्चर लैंड 5 एकड़ से कम है, जी हाँ, अगर आपके पास एग्रीकल्चर लैंड है और उसका या 5 एकड़ या उससे कम है तो आप EWS category के अंदर आते हैं। अगर आपका कोई रिहायशी फ्लैट है यानी कि रेजिडेंशियल फ्लैट है, फ्लैट में आप रहते हैं या फ्लैट है आपके नाम और उस जो एरिया है वो 1000 स्क्वायर फीट या उससे कम है तो भी आप EWS category के अंदर आते हैं। इसके अलावा अगर आपका कोई प्लॉट है, रेजिडेंशियल प्लॉट है और उसका एरिया 100 से 2 स्क्वायर यार्ड यानी कि गज है, ये अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग हो सकता है दोस्तों, तो 100 से 200 गज का अगर आपका प्लॉट है तो आप भी EWS category के अंदर आते हैं। इसके अलावा अगर आप SC, ST, OBC या इस तरह की आरक्षित श्रेणी के अंदर नहीं आते तो आप EWS category के अंदर आते हैं। दोस्तों ये पांच जो आपको हमने चीज़ें बताई, ये पांच अगर क्राइटेरिया आपके अंदर है तो आप भी EWS category के अंदर आते हैं और आप EWS category का रजिस्ट्रेशन करवाकर आप EWS का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी आपके लिए कि EWS क्या होता है, कौन-कौन लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं। तो ये कुछ एक एलिजिबिलिटी थी जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई। तो कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों परिवार के साथ ये शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको इस तरह की नई नई अच्छी वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।